जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल education master में। आज हम विलोपन विधि, जिसे इंग्लिश में Elimination Method भी कहते हैं, इसके द्वारा हम समीकरण को हल करने के लिए सीखेंगे। तो हमारे पास क्वेश्चन है x plus y equal to five और सेकंड नंबर इक्वेशन है two x minus three y बराबर फोर चार। तो सबसे पहले इस मेथड में हम क्या करते हैं, किसी एक को हम क्या करते हैं, बराबर करते हैं और काट लेते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये प्लस है और ये माइनस में है, तो चलिए इसी को हम बराबर करते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें इससे गुना करेंगे और इसमें वाला से हम इसमें गुना करते हैं। तो इसमें गुना करने के लिए क्या करेंगे, इससे करेंगे। तो यहाँ पे कितना है, थ्री वाई, मतलब थ्री से गुना करेंगे इसमें, इसमें का मतलब इक्वेशन फर्स्ट में, इक्वेशन फर्स्ट में हम कितना से थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। और उसके बाद सेकंड नंबर में हम क्या करेंगे, वाई है तो वाई के मतलब सिर्फ वाई, वन छिपा हुआ है तो इसलिए हम इसमें क्या करेंगे, वन से गुना करेंगे। तो चलिए कर लेते हैं। आपका थ्री में x प्लस वाई बराबर फाइव, ये टोटल को मल्टीप्लाई करेंगे। तो थ्री में x से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स, अब प्लस का थ्री में y से करेंगे तो थ्री वाई, अब बराबर तीन पचे पंद्रह। ये आपकी जो इक्वेशन आ जाएगी वो आपकी थर्ड इक्वेशन आ जाएगी। नाउ अब हम क्या करेंगे, अब हम वन से गुना करेंगे ये सेकंड वाला में टोटल में। तो वन से टू एक्स में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका टू एक्स, अब माइनस का थ्री वाई, अब बराबर वन में चार से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा चार। ये आपका फोर्थ नंबर इक्वेशन आ जाएगा। ओके, अब हम क्या करेंगे, अब हम बराबर करके काट लेते हैं, बराबर हो गई प्लस थ्री एक्स और माइनस थ्री वाई, ये दोनों बराबर है, इसको कैंसिल कर देंगे, कट गया, तीन अदू पाँच हो जाएगा आपका पाँच एक्स, अब बराबर पंद्रह के आगे प्लस है और चार के आगे भी प्लस है, तो पंद्रह और चार को क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे, तो पंद्रह चार उन्नीस। ओके, या अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पास आ गया क्या चीज़, फाइव एक्स बराबर उन्नीस, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा उन्नीस बटा पाँच। ओके, देयरफॉर एक्स का मान आ गया आपके पास कितना, उन्नीस बटा पाँच, ये आपका पहला आंसर हो जाएगा एक्स का वैल्यू। अब हम क्या करेंगे, अब हम y का वैल्यू निकाल लेंगे। तो y का वैल्यू क्या निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, x का वैल्यू को हम क्या करते हैं, समीकरण वन में पुट करते हैं। तो x का मान लिख सकते हैं, x का मान समीकरण वन में रखने पर, ओके, समीकरण वन में रखने पर, putting the value of x in equation one. ये देखते हैं वन हमारा इक्वेशन x प्लस वाई बराबर पाँच, तो x का मान अभी आया था, कितना आया था, उन्नीस बटा पाँच, तो x बराबर लिख सकते हैं उन्नीस बटा पाँच और प्लस का y बराबर क्या लिख सकते हैं आप, फाइव। ओके, अब हम क्या करते हैं, उन्नीस बटा पाँच इधर प्लस में है, हम बराबर को उधर लेके जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो y यहाँ छोड़ देंगे हम, y बराबर क्या हो जाएगा पाँच और माइनस का क्या हो जाएगा उन्नीस बटा पाँच। अब हम क्या करेंगे, या y बराबर आप क्या करिएगा, एक लिख के और उसके बाद क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। ओके, तो एलसीएम लीजिएगा तो भाग दीजिएगा पाँच में एक से, तो पाँच, पाँच का पहाड़ा पाँच बार पढ़िएगा तो पाँच पच्चीस पच्चीस। ओके, और माइनस का पाँच एकम पाँच, एक, एक में उन्नीस से गुना करेंगे तो उन्नीस। ओके, अब क्या करेंगे, y बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस में से आप उन्नीस घटा दीजिएगा तो कितना आ जाएगा छः अब बटा पाँच, तो ये आपका वैल्यू हो गया, y का वैल्यू कितना आ गया six by five. Okay friends, तो इसी तरह से हम विलोपन विधि मतलब Elimination Method में इक्वेशन को क्या करते हैं, हल करते हैं।
ओके, तो चलिए अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो या आज की क्लास हमारी अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह के वीडियो का अपडेट और मैथ का अपडेट हमेशा सबसे पहले और सबसे जल्दी आपका अपने यूट्यूब चैनल education master पर मिलता है। Thank you, तब तक के लिए जय हिंद।